वेल्कम टू इशानी वीडियोज हम ले आये हैं नागिन सीजन 3 से जुड़ी एक और खबर अभी तक आपने हुकुम का जो चहरा देखा है वो सिर्फ एक बनावट थी मतलब सिर्फ आपको भ्रम में डालने के लिए और थोड़ा बहुत टाइम आगे बढ़ाने के लिए ये सब किया गया था लेकिन अब हुकुम का असली चहरा सामने आ चुका है जो की निभा रहे हैं निकेतन धीर और यहाँ पर हुकुम के बारें हम आपको एक ऐसी बात बताने वाले हैं जो की आपको पता भी होनी चाहिए लेकिन यहाँ पर शायद से आपको नहीं पता तो चली हम आपको बता देते हैं हुकुम एक ऐसा यहाँ पर है शक्ति साली इनसान या फिर हम बोलें एक ऐसी दिव्य शक्ती जो की बहुत पहले से ही नागवंच के पीछे पड़ी हुई है मतलब आपको पता ही होगा हुकम चाहता क्या है बेला से अपने वंच को आगे बढ़ाना और यहाँ पर एक अलग ही अपना वंचर्च पैदा करना लेकिन बेला को तीन शर्ते पूरी करनी है हुकम को मात देने के लिए जिसमें से दो शर्ते पूरी कर चुकी है लेकिन अभी रुकिये क्या यहाँ पर तीन शर्त जो तीसरी शर्त वो इतनी जल्दी पूरी हो जाएगी तो नहीं इतनी जल्दी पूरी नहीं होने वाली और आपको बता दे हुकुम एक ऐसा इंसान या फिर ऐसा दिविशक्ती है जो की बहुत पहले से पढ़ा हुआ है बेला और नागवंच के पीछे और वो चाहता है अपने वंशच को आगे बढ़ाना और उसने बहुत पहले ही यहाँ पर चोट पहुचानी के और नुकसान पह रोल क्या है क्या वो नेगिटिव है या फिर पॉजिटिव रोल में तो उनके बारे में हम ख़बर निकाल रहे हैं जल्दी हम आपको उनके बारे में पूरी तरसे निउस प्रवाइट कराएंगे आप बने रहे हमारे साथ में आपकी सभी कन्फिजन दूर हो जाएगी अब बेला के सामने आई है पहली चुनोती कि यहाँ पर उसे नागमनी को बचाना है और दूसरी चुनोती उसके प्यार यानि माहिर को अब बेला इतनी जादा ताकतवर है लेकिन अभी कुछ ब्रहम जाल में फसी हुई है जिस वाज़े से वो अपनी शक्तियां इस्तमाल नहीं कर पा रही उसे थोड़ी कमजूर दिख रही है लेकिन अभी आपको देखने को मिलने वाला है बहुती तगड़ा ट्विच्ट जो कि आपको आने आले एप्सोड में देखने को मिलेगा बेला मदद करेगी अपनी प्यार और नागमनी की रक्षा करेगी कैसी लिए आपको यह अपडेट कमेंट करके जरूब बताएगा लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन प्रेस कर देना और भी लेटेस अपडेट आपके बास तक पहुंच जाएगी